गुड इवनिंग, मैं Ashutosh Srivastava, founder of Beena software solution and IT industrial software trainer. आज हम कंडीशनल डेटा एनिमेशंस पे काम करेंगे कि किस तरीके से कंडीशनल एनिमेशंस हम यूज़ करते हैं, वो मैं आज आपको सिखाऊंगा। और इसमें मैं आपको आ, किस तरह से डेवलपर टैब्स यूज़ किए जा रहे हैं और उनको किस तरह कंट्रोल किया जा रहा है, ये भी आप यहाँ पर देखेंगे। तो इससे पहले भी मैंने एक एनिमेशन के ऊपर एक्सेल बेस्ड वीडियो डाली थी, अगर आपने नहीं देखा हो तो आप देखिए, बहुत ही सिंपल थी। तो आज की वीडियो जो मैं बनाया हूँ और जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, इसमें आप इसको ध्यान देंगे, बहुत सी सिंपल स्टेप्स है। तो पहले मैं दिखा दूँ कि मैं उसमें करने क्या वाला हूँ। कुछ इस टाइप का मैं आपके सामने यहाँ पर मैं प्रेजेंट करने वाला हूँ। ये चीज़ हो कैसी रही, इधर देखिए ध्यान से, ये अभी ऑन है, यहाँ से मैंने सिटी को चूज़ कर रहा हूँ। तो ये देखिए सिटी जो है हमारे सिटी के बेस पर ये कलरिंग हो रही है। और ये देखिए ज़रा ध्यान से, यहाँ पे ऑन है तो यहाँ पे कलर शो कर रहा है, लेकिन जैसे ही मैं इसको ऑफ करूँगा ये देखिए कलर गायब हो जा रहा है। तो ये मैं फिर ऑन कर रहा हूँ और ये शो हो रहा है, और जैसे ही मैं ऑफ़ कर रहा हूँ तो ये गायब हो जाता है। ये चीज़ होती कैसे है आज मैं आपको सिखाऊंगा अपने इस वीडियो में। तो वन बाय वन मैं इसको आपके सामने प्रेजेंट करूंगा कि ये काम मैं कैसे कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ से ये डेटा ले लेता हूँ क्योंकि मुझे डेटा बनाने में टाइम लगेगा, इससे बेटर मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। मैंने नई शीट पे गए, यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट कर दिया, ये हमारा डेटा रेडी है। अब मैं यहाँ पर एक कॉलम बनाऊंगा सिटी का और एक कॉलम मैं अमाउंट का क्रिएट कर देता हूँ। जब मैं सिटी चूज़ करूँगा और तो ऑटोमेटिक उसका अमाउंट यहाँ पर शो हो जाएगा। मैंने इसको कर दिया और इसका background color भी मैंने चेंज कर दिया। अब यहाँ पर मैं इस जगह पे रख कर मैंने कंडीशन फॉर्मेटिंग में जाकर, सॉरी, यहाँ पर डेटा के अंदर जाकर डेटा वैलिडेशन में जाकर मैंने यहाँ पर लिस्ट ऑप्शन को पर टिक करूँगा और यहाँ पर मैं सिटी के नाम मेंशन कर देता हूँ, कॉमा लगा के कानपुर कॉमा दिल्ली कॉमा लक्ष्मी, ये मैंने मेंशन कर दिया। अब ये नाम हमारे यहाँ इंटर हो चुके हैं और इसके अमाउंट को मैं यहाँ पर शो कराना चाहता हूँ।
तो यहाँ पर मैं लिखूँगा, या मैं एक बॉक्स बना देता हूँ जिससे आपको दिखेगा कि यहाँ पे फार्मूला यूज़ हो रहा है। इक्वल टू यहाँ पर हम जो फार्मूला यूज़ करेंगे वो सम इफ़ का फार्मूला यूज़ करेंगे, क्योंकि पर्टिकुलर वैल्यू की टोटल मुझे पता करना है। तो पहला हमारा यहाँ पर है कि इस सिटी का, इस सिटी के जो भी हम सिटी चूज़ करें कॉमा वो सिटी यहाँ से मैच करेगी, और फिर मैंने यहाँ पे लगाया कॉमा और उसका अमाउंट यहाँ पर ऑटोमेटिक शो कर देगा, और मैं इसको क्लोज करूँगा। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे ज़ीरो दिख रहा है। अब मैं यहाँ से चूज़ कर रहा हूँ कानपुर, तो कानपुर का ये जितना भी कानपुर जहाँ जहाँ पर है उसका टोटल ये यहाँ पर शो कर रहा है। अब हम यहाँ पर डेवलपर टैब में जाकर इंसर्ट पे जाकर मैं इस स्प्रिंग बटन का यूज़ करूँगा, क्योंकि मुझे यहाँ से ऑन और ऑफ का कॉन्सेप्ट यूज़ करना है। मैंने ये कर लिया। इसके बाद मैं इसी के जस्ट बगल पे एक ये मैंने रखा और एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा और एडजस्ट कर देता हूँ यहाँ पे, और इस जगह पे मैंने इसको सेलेक्ट करके अभी मैं इसको नॉर्मली बॉर्डर बना के और इसके बैकग्राउंड को मैंने इस कलर से रखा जैसे ऑफ लगेगा। उसके बाद मैंने इस पे राइट क्लिक किया, फॉर्मेट कंट्रोल में जाकर मैंने मिनिमम वैल्यू यहाँ पर वन रखी है और मैक्सिमम वैल्यू मैंने यहाँ पे टू रखी है। उसके बाद ये चीज़ मुझे अप्लाई किस पे करनी है, किस जगह पे ये चीज़ शो करेगी, मैंने इक्वल करके ये यहाँ पर मैंने ले लिया। ये वन मीन्स ऑन और टू मीन्स ऑफ मैंने लिया है। और उसके बाद मैं यहाँ से जस्ट वन सेकेंड, यहाँ से मैं इसको ऑफ करूँगा, मीन्स ओके करूँगा। ये हमारा यहाँ पे वन दिख रहा है, आप देख सकते हैं अभी यहाँ वन दिख रहा है, यहाँ टू हो गया, फिर यहाँ वन है, फिर यहाँ टू हो गया। अब मुझे यहाँ पर इस पे मुझे ऑन और ऑफ पे मुझे मैसेज चाहिए कि अगर ऑन होता है तो वन है, अगर अगर टू है तो ऑफ। तो मैं यहाँ पे लगाऊंगा इक्वल, यहाँ पे मैंने लिया if bracket this bracket अगर है, अगर यहाँ मैंने लिया है इस जगह मैंने यहाँ पर मेंशन किया और यहाँ पे मैंने इक्वल टू मैंने वन लिया है। अगर वन होता है तो ऑन और नहीं तो होता है ऑफ। ये मैंने करके इस पर कर दिया। अभी यहाँ पे देख रहे होंगे ऑफ दिख रहा है। अब मैं वन चूज़ करूँगा तो ये ऑन है, टू चूज़ करेंगे तो ऑफ, ये ऑन, ये ऑफ। अब मैं इस पे कर्सर रखूँगा क्योंकि मुझे ऑन और ऑफ का मैसेज चाहिए। तो मैंने लिखा इक्वल टू, मैंने यहाँ पे यूज़ किया इक्वल टू और इस जगह मैंने यूज़ किया इफ ब्रैकेट, यहाँ मैंने इस पे क्लिक किया इक्वल टू टू, अगर टू के कंपेयर में आ रहा है तो ऑफ का मैसेज और नहीं तो स्पेस, ये मैंने कर दिया। सेम प्रोसेस मैंने यहाँ पे यूज़ किया if bracket equal to one है तो ऑन, नहीं तो स्पेस। अब ये स्पेस पे आ रहा है। अब मैं यहाँ से वन चूज़ कर रहा हूँ, देखिए ऑन हो गया, ऑफ बंद हो गया है। अब मुझे यहाँ पर कलर करना है, तो मैं एक काम करता हूँ, पहले इसको मैं कंट्रोल बी करके बोल्ड कर देता हूँ, इसे भी बोल्ड कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, इस जगह पे यहाँ मैंने रखा है कर्सर और कंडीशन फॉर्मेटिंग में जाकर मैंने हाइलाइट्स पे जाकर मैंने टेक्स्ट पे जाकर मैंने ऑफ लिखा और यहाँ से मैंने कस्टम फॉर्मेट्स पे क्लिक करूँगा और इसके अंदर मैंने बोल्ड पे क्लिक किया और यहाँ से मैंने फॉन्ट कलर ये ले लिया। फिल कलर मुझे ऑफ के केस पे रेड रखना है, मीन्स background color, और ओके। अब मैं यहाँ पर जाकर फिर से कंडीशन फॉर्मेटिंग में जाऊँगा और मैं हाईलाइट पे टेक्स्ट पे जाऊँगा। यहाँ पे मैंने ऑन यूज़ किया है। कस्टम फॉर्मेट में जाकर फॉन्ट कलर मैंने इसका मैंने बोल्ड करके और इसका फॉन्ट कलर मैंने ये रख यूज़ किया येलो, और फिल कलर मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ इस जगह पे ये ओके और ओके। अब यहाँ आप देख सकते हैं जब मैं कलर ये चेंज कर रहा हूँ तो ये देखिए चेंज हो रहा है, ये कुछ इस टाइप में हमारा शो हो रहा है, कलर चेंज हो रहा है। अब हमें करना क्या है, इस जगह पे पूरी टेबल को सेलेक्ट कर रहे हैं उस, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि अगर ऑन हो तो यहाँ पर ऑन होगा तो जो सिटी हम चूज़ करेंगे वो हाईलाइटेड हो जाएगी। ठीक है, वो काम कैसे होगा, मैंने पूरा सेलेक्ट कर लिया। कंडीशन फॉर्मेटिंग में जाकर न्यू रूल पे क्लिक करेंगे, उसके अंदर use a formula to determine which cell to format. उसके बाद हम यहाँ पर जाने के बाद लिखेंगे इस जगह पे इक्वल टू एंड सिटी। अब हम इस जगह पे इस सिटी की बात कर रहे हैं और इस सिटी के जितने भी, क्योंकि रोज क्या होंगे, चेंज होंगे, तो मैंने यहाँ से डॉलर हटाकर सिर्फ सिक्स लिख दिया, इक्वल टू ये सिटी, देन अगर है तो इस जगह पे मैंने यहाँ पर ये यूज़ किया तो वो यहाँ पर इक्वल टू मैंने और ब्रैकेट किया मैंने on, on bracket close, then format अगर है तो हमारा रेड कलर से शो होने लगेगा, क्या फॉन्ट सॉरी, और background color मैंने रेड कर दिया और फॉन्ट कलर ब्लैक कर देता हूँ, या मैं इसे ये कलर कर देता हूँ। ओके, अब आप देख सकते, या मैं, हाँ ठीक है, अब मैं इसको ओके करूँगा। अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से सीटी चूज़ कर रहे हैं दिल्ली। अब मैं इसको अभी ऑन करने जा रहा हूँ। जैसे ही ऑन कर रहा हूँ इस जगह पे मैंने एक मिसिंग किया हुआ है, मैं फिर से इस प्रोसेस को कर रहा हूँ। मैं इसको मैंने सेलेक्ट किया, कंडीशन न्यू रूल्स, यहाँ पे मैं जाकर click use determine equal to and bracket city वाला, सिटी वाले पे क्लिक करेंगे, six equal to city city, then अगर मैच हो जाती है तो comma equal to on, equal to on, ये मैं लिखना भूल गया था। और उसके बाद मैंने यहाँ पर जाकर बोल्ड कर देना है और फॉन्ट कलर मैंने ले लिया है ये कलर, और फिल वाला ले लेता हूँ मैं ये कलर, और बॉर्डर मैं बॉर्डर भी बना देता हूँ जिससे और अच्छा लगेगा। अ, ये ले लेता हूँ और बॉर्डर कलर मेरा रहेगा ये, देन ओके ओके। अब आप देख सकते हैं कलर ऑन मोड में है। अब मैं यहाँ से कानपुर चूज़ कर रहा हूँ तो ये कानपुर का चेंज कर दे रहा है, और अगर लक्ष्मी चूज़ कर रहा हूँ तो लक्ष्मी का चेंजेस हो रहा है। अब जैसे ये क्यों, क्योंकि ऑन मोड में है। अब जैसे ही मैं इसको ऑफ करूँगा, आप जितना आप चेंज करिए यहाँ पर फॉर्मेटिंग नहीं चल रही है, नहीं हो रही है। लेकिन जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा तो ये फिर से चेंज हो रहा है। यहाँ पर देख रहे होंगे आप, ये चेंजेस हो रहा है। जैसे ही मैं ऑन कर रहा हूँ ये चेंजेस होता चला जा रहा है। तो इस तरीके से हम कंडीशन को ऑन ऑफ करके अपने डेटा को कंट्रोल कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और मेरा एक्सेल का बैच बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है। आप पता करिए कि किस डेट में ये एक्सेल का बैच स्टार्ट हो रहा है। आ, मेरा टैली का बैच 28 तारीख से एक नया स्टार्ट हो रहा है और उस क्लासेस की टाइमिंग है इवनिंग एट टू नाइन और टीटीएस में थ्री डेज़ है और बहुत ही मिनिमम कॉस्ट में ओनली फाइव हंड्रेड रुपीज़ में। और एक्सेल का बैच भी बहुत जल्दी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, तो आप पता करिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस तरह की चीज़ें सीखने के लिए तो आप इस मेरे नंबर पे eight nine five seven four seven one six one eight, जो कि मेरा व्हाट्सअप नंबर और कॉलिंग नंबर दोनों हैं, तो आप इसका यूज़ करके आप पता कर सकते हैं कि बैच कब से स्टार्ट हो रहा है एक्सेल का। और इंटरेस्टेड अगर आप टैली पे हैं तो आप टैली का बैच हमारा अट्ठाईस तारीख से है और जिसमें आपको बुक्स भी मिलेगी।
और आप इसको ज्वाइन करिए और इस तरह के बहुत सारे एनिमेशंस आपको मैं सिखाऊंगा। इससे भी बेटर जैसे कि ट्रैफिक लाइट्स जैसी चीज़ें कैसे होती हैं, तो इस तरह के बहुत सारे एनिमेशंस आपको समय समय पे मिलेंगे इस कोर्स के अंदर, एक्सेल के अंदर। तो thank you, thank you very much.